हलो फ्रेंड्स आज किस वीडियो में बात करेंगे कि अगर हमारे ड्राप्टर में चाहे हो कोई भी कंपनी का ड्राप्टर हो इसे मेरे पास ही जो ड्राप्टर है वो मेगा कंपनी का ड्राप्टर है बट अगर आप मेगा कंपनी या केमल कंपनी किसी भी कंपनी के सटेंबट इस ड्राफटर को इस ड्राफटरो चोपड़ी आड़र में एक झाले कրते हैं alors सब्सक्राइब हुआ भी आप ये ख़रोगा इस लाईन इस ल्हें को ब बेड़ मिलाना है इसके बाद इस लाइन को इस लाइन को इस जिरो से मिलाने के बाद हम एक पैरलेल लाइन खीचेंगे तो फ्रेंट जैसा कि हम देख रहे हैं इस लाइन को इस जिरो से कॉंसाइट करने के बाद जो हम लाइन खीच रहे हैं वो पुरी तरह से पैरलल नहीं खीची जा रही है इसका मतलब है कि हमारे इस ड्राप्टर में कहीं ना कहीं एक या दू एमम की एरर है तो अब हम यह पता करेंगे किस ड्राप्टर में कितने एमम की एरर है तो हम ड्राप्टर को अपने कार्डबोर्ड कार्डबोर्ड या इस वूड वूड के कोर्डिंग एज़ेस्ट करेंग हो आप हम इस अप यहां पर अपने कार्डबोर की कोर्डीं कर सकते हो बर इस से लेने के नेंके बार कि 및 जब हम यह दिस्ट्रिंस को यहां और यहां से लेंगे तो यह नहीं ध्यान देना है कि यह 0 से coincide कर रहा कि यह नहीं कर रहा क्योंकि हमें went पहले ही पता है कि डॉप्टर में एक या-दू-mm कर रहे तो यहrouizer करें न पर ईसके रख से देखेंगे उसके बाद यहां से हम लाइन खीच कर देखेंगे तो फ्रेंट जैसा कि हम देख पा रहे हैं यह दूसरी लाइन इस लाइन इसमें इर एर है ड्राप्टर में होने के करण निजो लाइन है वो पूरी तरह से parallel नहीं, inclined है, लेकिन यह जो line है, यह पूरी तरह से parallel है, तो फ्रेंट इस तरह हम इसके coding, जितने भी line खीचेंगे, ऐस side line हमें parallel मिलेगी, तो इस तरह से ड्राफ्टर का प्रोपर एजेस्ट्मेंट करके ड्राफ्टर में एरर होने के बावजूद भी इससे हम परले लाइन की सकते हैं अगर हम आप पर देखना चाहें कि इस ड्राफ्टर में कितनी की रहर है तो यहां पर ध्यान से देखिए तो यह यह जो लाइन है इस जिरो से कौन साइड नहीं कर रही है इसके दस इधर आने कि इसमें 0.5 कर भी इसमें 0.5 mm की एरर है ओके फ्रेंट्स थैंक यू